और बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के धुआंधार प्रचार की, तो आज भी पीएम का धुआंधार प्रचार जारी रहेगा। और सबसे पहले आपको बता दें, Jharkhand, Bihar, उसके बाद यूपी में भी आज मेगा प्रचार करने वाले हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कानपुर में रोड शो होना है। जी हां, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, आज Jharkhand, Bihar और यूपी के दौरे पर रहेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चुनाव प्रचार करेंगे और अपने पार्टी के जो उम्मीदवार हैं उनके पक्ष में मतदान की अपील भी करेंगे। Jharkhand, Bihar और यूपी में प्रचार करेंगे। पलामू, सिसई, दरभंगा में पीएम का मेगा रैली है, तो कानपुर में भी मेगा रोड शो का कार्यक्रम है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। तो ताबड़तोड़ चुनाव प्रचार चल रहा है। देखिए आ, आज Jharkhand, Bihar और यूपी एक साथ तीन तीन जगहों पर चुनाव प्रचार करने वाले दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। धुआंधार प्रचार चल रहा है, तो वहीं कानपुर में पीएम का मेगा रोड शो भी होने वाला है। पूरी तैयारियां हो गई हैं और प्रधानमंत्री Jharkhand में हैं और आज शुरुआत भी वहीं से होगी। पलामू, सिसई के बाद Bihar के दरभंगा में और उसके बाद कानपुर में मेगा रोड शो प्रधानमंत्री करेंगे और अपने उम्मीदवारों के पक्ष में लोगों से वोट की अपील भी करने वाले। ताबड़तोड़ चुनाव प्रचार चुनाव प्रचार रहेगा, ताबड़तोड़ चल रहा है उनका। तो देखिए, हम आपको दिग्गजों के सियासी दहाड़ कैसे होगी वो हम आपको बता रहे हैं। अमित शाह की बात करें तो अमित शाह की हुंकार आज गुजरात में दिखेगी, दमन में भी प्रचार करेंगे। योगी की दहाड़ आज फर्रुखाबाद, कन्नौज में सुनाई देगी। जोरदार प्रचार चलेगा, सियासी प्रहार भी होगा, क्योंकि दरभंगा, कानू कानपुर, पलामू, सिसई में आज PM Modi खुद रहने वाले हैं। अखिलेश यादव भी प्रचार करने वाले हैं बदायूं, फिरोजाबाद, मैनपुरी, संभल में। तो वहीं देखिए, स्मृति ईरानी ने एक बार फिर राहुल गांधी को ललकारा है। तो कई अहम जो जानकारी वो हम आपको बता रहे कहां क्या प्रचार होने वाला है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्ष पर जोरदार प्रहार भी किया है। PM Modi धुआंधार चुनावी रैलियां कर रहे हैं, तो वहीं आज Bihar, Jharkhand और यूपी में मेगा प्रचार करेंगे। इससे जुड़ी एक रिपोर्ट आप सबको दिखाते हैं।
तीसरा चरण अब रण भीषण, धुआंधार प्रचार, सियासी प्रहार, कांग्रेस परवार, मिशन चार सौ पार। चार सौ पार के मेगा मिशन को अंजाम तक पहुंचाने के लिए PM Modi का ताबड़तोड़ प्रचार जारी है। धुआंधार प्रचार के साथ PM Modi का ताबड़तोड़ सियासी प्रहार भी जारी है। आज PM Modi अपने तूफानी प्रचार में Bihar, Jharkhand और यूपी का दौरा करेंगे।
Bihar, Jharkhand और उत्तर प्रदेश में पीएम आज तूफानी प्रचार करेंगे। पलामू, लोहरदगा, दरभंगा में PM Modi की मेगा रैलियां हैं। दरभंगा में एन डी ए उम्मीदवार गोपाल जी ठाकुर का पीएम प्रचार करेंगे, तो वहीं कानपुर में आज शाम PM Modi का मेगा रोड शो है। PM Modi के रोड शो को लेकर कानपुर में बड़ी तैयारियां की गई हैं। कल रायबरेली से राहुल के नामांकन के बाद पीएम के निशाने पर रहा गांधी परिवार। पीएम ने राहुल को उनके डरो मत वाले बयान की याद दिलाई और उनके सियासी पलायन पर तंज किया।
घूम घूम कर सबको कहते हैं डरो मत, मैं भी आज उन्हें कहता हूं और बड़े जी भर के कहता हूं, अरे डरो मत, भागो मत।
राहुल गांधी के विजन को लेकर भी पीएम पहले उनके ही टकाटक अंदाज में करारा तंज कस चुके हैं।
ये कांग्रेस के शहजादे को पूछो कि गरीबी से कैसे हटती है, तो वो कहते हैं खटाखट खटाखट। शाहजादे को पूछो ग्रोथ कैसे होती है, तो वो कहते हैं ठकाठक ठकाठक। शाहजादे को पूछो कि विकसित भारत बनाने का कोई प्लान है, तो वो कहते हैं टकाटक टकाटक। साथियों, कांग्रेस के शाहजादे की बातें खतरनाक है। खुद कांग्रेस के लोग इनके कारण कांग्रेस छोड़ छोड़ करके निकल रहे हैं।
अब तक तीन चरणों के प्रचार में कई मुद्दों पर पीएम ने विपक्ष को घेरा। अमेठी छोड़ रायबरेली से राहुल के नामांकन के बाद अब बीजेपी के चौतरफा निशाने पर हैं राहुल गांधी। रायबरेली में राहुल के नामांकन के बाद गांधी परिवार की चुप्पी बहुत कुछ बयां करती है। जरा देखिए कैसे मीडिया के सवालों पर गांधी परिवार ने चुप्पी साधे रखी।
राहुल जी, राहुल जी कोई तो बोल दीजिए। राहुल जी, राहुल जी, राहुल जी कोई तो बोल दीजिए। राहुल जी, सोनिया जी, सोनिया जी विक्ट्री साइन दे दीजिए। सोनिया जी, सोनिया जी विक्ट्री साइन दे दीजिए।
अब गृह मंत्री शाह और स्मृति ईरानी ने कांग्रेस पर कैसे प्रहार किया, जरा वो भी देख लीजिए।
राहुल बाबा नाम के यान को सोनिया जी बीस बार लॉन्च कर चुकी है, मगर लॉन्चिंग इनकी सफल नहीं हुई है। और आज इक्कीसवीं बार फिर से अमेठी से भागकर रायबरेली में पर्चा डाला।
कांग्रेस पार्टी चुनाव में एक वोट पड़ने से पहले ही अमेठी से अपना हार स्वीकार कर चुकी है, क्योंकि अगर उन्हें लगता कि यहाँ जीत की कोई भी गुंजाइश है तो वो यहाँ से लड़, अपने प्रॉक्सी को ना लड़ा।
जाहिर है बीजेपी विपक्ष को घेरने का एक भी मौका नहीं गंवा रही, तो वहीं विपक्ष के आक्रमण में वो धार नजर नहीं आ रहा।
आरक्षण, संविधान, मैनिफेस्टो, मुसलमान से लेकर मंगलसूत्र तक कई सियासी मुद्दे इस चुनावी समर में उठाए जा चुके हैं। जोरदार वार पलटवार है। बीजेपी चार सौ पार के नारे को लेकर आगे बढ़ रही है, तो वहीं विपक्ष नारे पर ही सवाल उठा रहा है। अभी पांच चरणों के मतदान बाकी हैं, यानी अभी कई सियासी मुद्दे हैं जिन पर वार पलटवार होना है। जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ेगा, मुद्दों की दिशा भी बदलती जाएगी। अब जनता को तय करना है कि किसके दावों और वादों पर उसे यकीन है। Bureau report, Republic Bharat.
इधर लोकसभा चुनाव को देखते हुए सियासी तपिश जहां बढ़ रही है, वहां सूरजदेव भी प्रचंड गर्मी बरसा रहे हैं और ऐसे में नेताओं की तबीयत खराब हो रही है। हम बात कर रहे हैं तेजस्वी यादव की। बिहार में चुनाव प्रचार के दौरान तेजस्वी यादव की तबीयत खराब हो गई। उसके बाद उनके सुरक्षाकर्मियों ने उन्हें सहारा दिया। बताया जा रहा है कि तेजस्वी को चलने में भी दिक्कत हो रही थी। रिपोर्ट आप सबको दिखाते हैं।
बिहार की सियासत की ये दो तस्वीरें हैं जो आजकल सुर्खियां बटोर रही हैं। पहली तस्वीर हेलीकॉप्टर में तेजस्वी के जायके की है। मछली खाते और फिर संतरा खाते तेजस्वी के जायके पर खूब सियासत हुई थी। दूसरी तस्वीर है जहां तेजस्वी अपने पांव पर ठीक से नहीं चल पा रहे, खड़े तक होने में तकलीफ हो रही है। सहारे के साथ मुश्किल से अपनी गाड़ी में बैठे तेजस्वी। तेजस्वी की इन दोनों ही तस्वीरों ने सुर्खियां बटोरी हैं। सवाल उठ रहे हैं कि आखिर अचानक तेजस्वी को ये क्या हुआ। भले चंगे तेजस्वी अब तक एन डी ए सरकार के खिलाफ जनता के बीच दहाड़ रहे थे और अचानक उन्हें ये क्या हुआ। अपनी खान पान और सेहत पर खास ध्यान रखने वाले बिहार के युवा नेता की सेहत को अचानक किसकी नजर लग गई? क्या सियासी पारा जैसे जैसे चढ़ रहा है, सियासी तपिश बढ़ रही है, हेलीकॉप्टर में उड़ने वाले तेजस्वी इसे झेल नहीं पा रहे। जरा सुनिए, कुछ दिनों पहले तक तेजस्वी ने कैसे हेलीकॉप्टर को ट्रैक्टर बनाने की बात कही थी।
ये हेलीकॉप्टर देख रहे हैं हम और मुकेश जी, एक हेलीकॉप्टर, उनका पचास गो हेलीकॉप्टर, हम हेलीकॉप्टर को ट्रैक्टर बना दिए हैं, ब्लॉक के ब्लॉक उतार रहे हैं। एक हेलीकॉप्टर भारी है उनके सब हेलीकॉप्टर पर।
अब तेजस्वी से ठीक से चला नहीं जा रहा। हेलीकॉप्टर में उड़ने के बाद भी जनता के सामने लगातार रैलियों का बोझ तेजस्वी नहीं झेल पाए और उनकी सेहत ने मानो जवाब दे दिया। अररिया के फारबिसगंज अनुमंडल के सिमराहा मध्य विद्यालय मैदान में तेजस्वी चुनावी सभा कर रहे थे। अचानक उनकी तबीयत बिगड़ गई। तेजस्वी ने मुकेश सहनी के बाद मंच संभाला था, कई वादे किए थे, सही तरीके से भाषण खत्म किया और अचानक फिर लड़खड़ाने लगे। जैसे ही माइक से हटे, शरीर लड़खड़ाने लगा और देखते ही पास में मौजूद कार्यकर्ताओं ने तेजस्वी को संभाला। तेजस्वी यादव ने पिछले एक महीने में सौ के करीब जनसभाएं की हैं। रैलियां करने में मुकेश सहनी और तेजस्वी यादव सबसे आगे हैं। तेजस्वी हर दिन करीब छह से सात रैलियां कर रहे थे। आर जे डी की तरफ से उनकी सेहत को लेकर फिलहाल कोई अपडेट नहीं आया है। तेजस्वी से पहले नितिन गडकरी की भी तबीयत प्रचार के दौरान मंच पर बिगड़ गई थी। जाहिर है राजनीति की ये डगर आसान नहीं है। जनता से जीत का आशीर्वाद लेना जितना मुश्किल है, उससे ज्यादा मुश्किल है अलग अलग क्षेत्रों में जनता के बीच पहुंचना और भीषण गर्मी के बीच चुनाव प्रचार इतना आसान भी नहीं। वैसे जिस अंदाज में PM Modi चुनावी प्रचार कर रहे हैं और करते आ रहे हैं, वैसा कर पाना बड़े बड़ों के लिए मुश्किल है। Bureau report, Republic Bharat.
और बड़ी खबर की बात करें, हैदराबाद से आ रहे रेवंत रेड्डी से आज मिल सकता है वेमुला परिवार। तेलंगाना पुलिस ने आरोपियों को क्लीन चिट दे दी है। परिवार ने पुलिस।